अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel Hira kitchen में है और मेरे किचन में है बहुत सारी रेसिपीज़। तो जल्द ही कर लीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। जाते जाते एक प्यारा कमेंट करते जाएं, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक देखिएगा, तभी आप लोगों के लिए मेरी रेसिपीज़ बनेंगी सिंपल, इजी एंड टेस्टी। तो आते हैं आज की recipe पर।
तो गाइस आज की मेरी recipe है veg pulao या sabziyo ka pulao. ये बहुत ज़्यादा डिलीशियस और मज़े में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो आइए करते हैं इसे बनाना स्टार्ट। veg pulao के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो ये सब है। सबसे पहले हम गरम मसाला देख लेते हैं। एक तेज़पत्ता, दालचीनी, ज़ीरा वन टीस्पून, बादियान का फूल, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, आठ दस काली मिर्ची, पाँच से छः लौंग और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग है। वन वन टीस्पून भरकर जिंजर और गार्लिक का पेस्ट है और इस तरह ये टमाटर और हरी मिर्च है। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। मैंने तीन हरी मिर्च को काट लिया है और ये छोटा टमाटर था एक, और ये आलू को भी मैंने इस तरह से छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। और ये वेजेस हैं, जैसे कि इसमें मैंने मटर, गाजर, स्वीट कॉर्न और ये बीन्स, इन सबको छोटे छोटे स्लाइसेस में कट कर लिया है। आप अपनी पसंद से गोभी वगैरह और भी वेजेस ऐड कर सकते हैं। और ये हाफ़ के जी चावल हैं जिन्हें मैंने थर्टी मिनट सोक कर लिया है। ऑयल लगेगा, चलिए बनाते हैं इसे। तो मैंने पैन में ले रही हूँ मैं three cooking spoon oil. Oil भी देखिए आप अपने जितना आप चिकना खाना चाहें कम ज़्यादा कर लीजिएगा। जब ऑयल गर्म हो गया है तो मैं इसमें सब ये गरम मसाला डाल दूँगी। और मैं इसमें जो है प्याज का इस्तेमाल नहीं करूँगी, मैं प्याज बिल्कुल यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि ये मुझे एकदम राइस वाइट वाइट चाहिए, इसलिए मैं प्याज बिल्कुल नहीं ले रही हूँ। और मैंने अब ये टमाटर और हरी मिर्च डाल दी और डाल दिया साथ में अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी हम हल्का हल्का भून लेंगे। यह ध्यान रहे कि मसालों का कलर चेंज ना होने पाए। और ये नमक भी डाल दिया है और इसे भी भूनेंगे। अब ये आलू जो है, आलू गए, इसे हल्का सा स्टिर कर लेंगे और अब डाल देंगे हम बाकी की जितनी भी हमारी वेजीज थी वो डाल देंगे। और ये बहुत अच्छा लगता है <clears throat> ये pulao, क्योंकि हर तरह की वेजीज हैं तो वाइट वाइट चावल बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, इसलिए मैं इसमें प्याज का यूज़ भी नहीं कर रही हूँ। थोड़ी देर इसे पकाने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है पानी। तो मेरे दो ग्लास चावल हैं तो मैं इसमें डाल रही हूँ तीन ग्लास पानी, वन एंड हाफ़, फिर वन एंड हाफ़ कर कर मैंने पानी डाला है और इसे बॉईल आने देंगे। इसे मैंने कवर कर दिया है।
तो गाइस अब देखते हैं इसे। ये देखिए इसमें अच्छे से बॉईल होने लगा है पानी। तो अब हम इसमें अपने जो चावल हैं वो शामिल कर देंगे और इसे हम एक ही बार बस स्टार्टिंग में ही हल्के से स्टिर करेंगे, बार बार इसे नहीं छेड़ेंगे, चावलों को टूट जाएंगे। और इसे कवर कर कर खूब अच्छे से पानी ड्राई होने तक कुक करेंगे। देखिए फाइव मिनट्स में ही इसका पानी जो है ड्राई होने लगा है और होल हो गए हैं, यानी चावल रेडी है। थोड़ा हल्का सा मैंने इसे स्टिर करा है और जी मैं अब इसे बिना कवर करे जो पानी है उसे मैं एकदम ड्राई कर लूँगी। और देखिए पानी ड्राई हो गया है। अब मैंने इसमें डाला है केवड़ा एसेंस और मैं अब इसे फिर फाइव मिनट्स के लिए दम पर रख दूँगी। गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और फिर हम इसे कर लेंगे डिश आउट। हमारा pulao बनकर रेडी है। तो ये देखिए गाइस हमारा veg pulao बनकर रेडी हो चुका है और कितना ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है। और थोड़ा मैंने इसे फ्राइड अनियन के साथ गार्निश कर लिया है। आप ना भी करें तो ये तब भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आप लोग इसे ट्राई करें और मुझे बताएं ये कैसा लगा है। ओके गाइस, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हीरा के किचन में एक नई और मज़ेदार सी recipe के साथ।